जय श्री कृष्णा दोस्तों, मैं हूं मुकेश, स्वागत है आप लोगों का DIGITAL SHOP चैनल में। दोस्तों, क्या आप लोगों को पता है कि आपकी आईडी पे कितने सिम एक्टिवेट चल रहे हैं? यानी कई बार दोस्तों ऐसा होता है हम सिम निकाल लेते हैं और वो हमसे गुम हो जाता है, और हम कई बार नया सिम निकलवा लेते हैं और उस कहते हैं उस सिम को छोड़ो, उसकी स्कीम पूरी हो गई थी। कुछ लोगों की दोस्तों आदतें ऐसी होती हैं कि वो स्कीम के चक्कर में न्यू सिम ले लेते हैं और जो पुराना सिम का रिचार्ज खत्म हो जाता है उसको हम घर पे ही रख देते हैं और वो हमसे गुम हो जाता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम यही जानने वाले हैं आपकी आईडी पे कितने सिम एक्टिव हैं और वो आप यूज कर भी रहे हो या कोई और उनको यूज कर रहा है। हम अपनी आईडी पे कितने सिम एक्टिव हैं वो कैसे चेक करें। तो दोस्तों आप इसको मोबाइल से, अपने मोबाइल से आसानी से चेक कर सकते हैं। आपको अपने मोबाइल के मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र को खोलना है। तो दोस्तों सिंपली आपको अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र को खोलना है और क्रोम ब्राउज़र में ऊपर लिखना है दोस्तों संचार साथी। मैं यहाँ पे सर्च कर देता हूँ दोस्तों संचार साथी। कुछ सर्च करने के बाद दोस्तों कुछ ऐसी आपके सामने जो विंडो है वो ओपन होगी। जो सबसे पहले वाली वेबसाइट है दोस्तों उस पे ऊपर जो लिखा हुआ दोस्तों वो है संचार साथी और जो नीचे लिखा है दोस्तों T A F C O P TAFCOP. तो इस पे हम दोस्तों क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों हमें नीचे आना है। ऊपर देख सकते हैं आप कुछ इन्होंने दिखाया हुआ है कि इतनी रिक्वेस्ट हमारे पास आई हुई हैं और इतनी हमने जो है रिसोल्व कर दी हैं। तो दोस्तों सिंपली हमें यहाँ पे वो मोबाइल नंबर डालना है जो कि हमारी आईडी पे निकला हुआ है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे एक नंबर टाइप कर देता हूँ। नंबर डालने के बाद दोस्तों हमें डालना है यहाँ पे कैप्चा और वैलिडेट कैप्चा पे क्लिक करना है दोस्तों। और दोस्तों जो ओटीपी है हमारे, जो हमने नंबर टाइप किया है उस पर एक ओटीपी चला जाएगा जो कि हमें यहाँ पे टाइप करना है। दोस्तों आप देख सकते हैं ओटीपी आ गया है eight three double nine three nine. और दोस्तों करते हैं हम लॉगिन। तो दोस्तों कुछ ऐसी आप लोगों के सामने विंडो ओपन होगी। तो दोस्तों इसमें आप लोग देख सकते हैं इस इस आईडी पे सात नंबर जो हैं वो एक्टिव हैं और मैं इनको वेरीफाई कर लेता हूं दोस्तों। जो जो नंबर ये हमारे यूज में हैं मैं देख मैं देख लेता हूं उनको उनको हम रख लेंगे दोस्तों। और अगर मेरे यूज का कोई नंबर नहीं है या फिर वो नंबर को मैं जानता ही नहीं हूं कैसे Meri ID पे आ गया है, तो दोस्तों उसकी हम कंप्लेंट डाल सकते हैं। सो दोस्तों जो ये सारे नंबर हैं वो सभी इस आईडी से निकले हुए हैं और वो सारे हमारे यूज के हैं। तो दोस्तों हम किसी को भी टिक नहीं करेंगे, लेकिन मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा अगर आपके मोबाइल से ट्रैक करने के बाद ऐसा आपको कोई नंबर शो होता है जो आपने जो आप यूज नहीं कर रहे हैं या आपने यूज करके फेंक दिया है, तो दोस्तों आपको यहाँ पे सिंपली उस नंबर पे यहाँ पे आप टिक करना है। जैसे कि मैं इस नंबर पे टिक कर देता हूँ दोस्तों और इस यहाँ पे दोस्तों हमें ऑप्शन मिलते हैं not my number, not required और रिक्वायर्ड। तो दोस्तों मैं नॉट रिक्वायर्ड का ऑप्शन सेलेक्ट कर देता हूँ। यहाँ से नॉट रिक्वायर्ड पे क्लिक करके दोस्तों हमें रिपोर्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों जैसे कि मैंने ये एक नंबर सेलेक्ट कर दिया है और नीचे रिपोर्ट का ऑप्शन है, तो रिपोर्ट पे मैं दोस्तों क्लिक करके ओके कर देता हूँ। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो है एक नंबर जनरेट हो चुका है, जो कि हमारा कंप्लेंट नंबर है, यानी कि जो मैंने नंबर सेलेक्ट किया है वो मेरे किसी यूज का नहीं है, तो मैंने उसको नोट रिक्वायर्ड पे क्लिक करके जो हमारी रिक्वेस्ट है वो सबमिट हो गई है। तो कुछ टाइम के बाद दोस्तों जो ये नंबर है वो Meri ID से डिलीट हो जाएगा और ये किसी और को इशू हो जाएगा। दोस्तों ये ऑफिशियल वेबसाइट है और जो हमारा डाटा जो हम डालते हैं, ओटीपी डालते हैं, अपना मोबाइल नंबर डालते हैं, वो बिल्कुल सेफ है, क्योंकि ये दोस्तों है गवर्नमेंट साइट। सो दोस्तों अगर आप लोगों को इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प हुई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं दोस्तों आप लोगों को नई किसी वीडियो में नए किसी टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय श्री कृष्णा।